चावल के कुछ चमत्कारी उपाय, इसे करने से अगर आपके काम अटक रहे हैं या आपके घर बरकत नहीं हो रही है या आपको दुर्भाग्य का सामना करना पड़ रहा है तो इन सभी मुसीबतों से छुटकारा मिल जाता है। तो चलिए जानते हैं ये चावल के चमत्कारी उपाय। काफ़ी समय से यदि आपका कोई काम अटक रहा है तो किसी भी मंगलवार के दिन अपने घर के मंदिर में हनुमान जी की मूर्ति के नीचे नौ साबुत चावल के दाने रख दें, ते आपके अटके हुए कार्य बनने लगेंगे। दूसरा उपाय, यदि आपके घर में बरकत नहीं हो रही है और घर में धन नहीं टिक रहा तो चावल के सात साबुत दाने लाल कपड़े में बांधकर अपने पर्स में रखें, तो इससे घर में धन बचने लगेगा और बरकत भी होने शुरू हो जाएगी। तीसरा उपाय, अगर आपको दुर्भाग्य का सामना करना पड़ रहा है, दुर्भाग्य आपका पीछा नहीं छोड़ रही, तो तांबे के लोटे में जल भरकर इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल दें और चावल के कुछ दाने डालकर सूर्य देव को अर्घ देना शुरू कर दें। कम से कम ये आपको 45 दिनों तक करना है। आपका भाग्य उदय होगा और आपका दुर्भाग्य भी आपका पीछा छोड़ देगा। जय माता दी।